नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे लालू प्रसाद यादव के बारे में। लालू प्रसाद यादव का स्वास्थ्य इन दिन अस्वस्थ है, लेकिन उसके बावजूद भी चारा घोटाला मामले में उनकी सुनवाई जारी है। ऐसे ही एक अन्य मामले में लालू प्रसाद यादव पटना आने वाले हैं। लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें कम होने का नाम ही नहीं ले रहा। एक तरफ जहां उनका तबीयत खराब है, तो वहीं दूसरी तरफ चारा घोटाले मामले में उनकी सुनवाई एक के बाद एक फिर से शुरू हो गई है। पटना के स्पेशल जज ब्रजेश कुमार की अदालत में लालू प्रसाद यादव समेत 28 आरोपी उपस्थित होंगे। स्पेशल जज ब्रजेश कुमार की अदालत ने सभी आरोपियों को उपस्थित रहने का निर्देश दिया है। बता दें कि लालू प्रसाद यादव चारा घोटाला मामले में अभी तक तो झारखंड हाई कोर्ट में उपस्थित होते रहे थे, लेकिन अब उन्हें बिहार के कोर्ट में उपस्थित होना होगा। बता दें कि अब वो बांका कोषागार मामले में लालू प्रसाद यादव को 23 नवंबर को कोर्ट में पेशी होनी है। ऐसे में कहा जा रहा है कि सोमवार को वो पटना आ सकते हैं। बता दें कि लालू प्रसाद यादव को बांका जिले के उप कोषागार में फर्जी विपत्र के सहारे 46 लाख रुपए की अवैध निकासी का मामला है, जिसमें स्पेशल जज ने लालू प्रसाद यादव समेत 28 आरोपियों को कोर्ट में उपस्थित होने को कहा है। उपस्थित होने का मतलब है कि उन्हें सशरीर उपस्थित होने की बात कही है। उपस्थित होने के दो तरीके हैं। एक तो वो वकील जो है वहाँ पे जाकर अपने आरोपी का जो है पक्ष रखता है। दूसरा है कि उसमें कोर्ट को, कोर्ट के सामने जो है आरोपी खुद वहाँ पे सशरीर उपस्थित होना होता है। लेकिन इस मामले में जो है लालू प्रसाद यादव समेत 28 आरोपियों को कोर्ट ने कहा है कि आप वहां पे सशरीर उपस्थित हों। बता दें कि इसी मामले में इससे पहले भी जगदीश शर्मा, ध्रुव भगत, आर के राणा, वेद जूलियस, साधना सिंह, त्रिपुरारी मोहन प्रसाद सहित इस मामले में 16 आरोपी कोर्ट में पहुंचे थे। ये सशरीर उपस्थित हुए थे पिछले मामले में, यानी कि पिछली बार जब इसकी सुनवाई हुई थी। पिछले दिनों हुई सुनवाई में लालू प्रसाद यादव समेत तीन आरोपियों ने अपने अधिवक्ता को कोर्ट में भेजा था, जहां उन्होंने लालू प्रसाद यादव को अगले आदेश में कोर्ट हाजिर होने की बात कही थी। इसमें कोर्ट ने कहा कि आप जो है वहां पे सशरीर उपस्थित हों। इसी मामले को लेकर लालू प्रसाद यादव जो है वो पटना आने वाले हैं और 23 तारीख को जो है उनकी सुनवाई होगी। बता दें कि लालू यादव समेत 28 आरोपियों पर जो मामला चल रहा है वह उन्नीस सौ छियानवे का मामला है। इस मामले की शुरुआत में 44 अभियुक्त बनाए गए थे। इसी मामले की शुरुआत में 28 अभियुक्तों पर मामला जो है अभी वर्तमान में चल रहा है। ऐसे में यह कहा जा रहा है कि आधा दर्जन आरोपी की मृत्यु हो चुकी है। इसकी सूचना जो है कोर्ट तक पहुंच गई है। बता दें कि लालू प्रसाद यादव इन दिनों दिल्ली में इलाजरत हैं। चारा घोटाला मामले में जमानत मिलने के बाद वो दिल्ली एम्स में इलाजरत हैं। वो पिछले दिनों उपचुनाव में प्रचार के लिए बिहार आए थे, लेकिन उनकी तबीयत खराब होने के बाद वो एक बार फिर से दिल्ली चले गए। वो दिल्ली में बेटी मीसा भारती के आवास पर रह रहे हैं। ऐसे में अब कहा जा रहा है कि बांका मामले में सुनवाई हो सकती है, इसको लेकर वो पटना आ रहे हैं। ये ऐसी खबरें जो है मीडिया में चल रही है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसी खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।